Good evening, good evening. चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है कि कोसल महाजनपद विस्तृत था। जो कोसल महाजनपद है इसका जो विस्तार था अर्थात विस्तृत था, ये कहाँ तक विस्तृत था, इसका राइट आंसर आपको बताना है। आपका सही जवाब क्या हो जाएगा। चलिए तो देखिए आपका आंसर यहाँ पर ये अवध के आसपास का जो क्षेत्र था, याद रखिए ऑप्शन बी हो जाएगा, अवध के आसपास का जो क्षेत्र था ये कोसल महाजनपद के अंतर्गत आपका विस्तार इसका था। ठीक है, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, अवध के आसपास का क्षेत्र था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, बौद्ध धर्म का पालना किसे कहा जाता है। चलिए बौद्ध धर्म का पालना किसे कहा जाता है, आपको आंसर भी दिख गया होगा है ना कि बौद्ध धर्म का पालना किसे कहते हैं। याद रखिए कि उत्तर प्रदेश को, उत्तर प्रदेश को बौद्ध धर्म का पालना भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन को नोट करिए, हमने कई बार आपको पढ़ाया भी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि शेर शाह की प्रारंभिक शिक्षा कहाँ हुई थी। चलिए शेर शाह की प्रारंभिक शिक्षा कहाँ पर हुई थी, यहाँ पर का जवाब दीजिएगा। चलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, शेर शाह की प्रारंभिक शिक्षा आपके जौनपुर में। नोट कर लीजिएगा कि शेर शाह को जो प्रारंभिक शिक्षा थी वो आपकी कहाँ पर, तो आपके जौनपुर में आपकी हुई थी। शेर शाह की अगर हम बात करते हैं तो शेर शाह का मकबरा कहाँ पर है, आपके सासाराम में है। कहाँ पर है, सासाराम कहाँ पड़ता है, आपके बिहार में पड़ता है, बिहार में। ठीक है, बिहार में। अगर हम बात करते हैं शेर शाह की मृत्यु कहाँ हुई थी, तो कलिंजर में हुई थी। कलिंजर में, जो कि आपको पता है युद्ध के दौरान उनका जो तोप का गोला फट गया था, है ना, जिसकी वजह से इनकी मृत्यु हो गई थी। इनका जो मकबरा है वो आपका अष्टकोणी बना हुआ है। ठीक है, अष्टकोणी मकबरा बना है जो कि आपके सासाराम में है, याद रहेगा। इन्होंने यहाँ पर शेरशाह सूरी ने ही किसे हटाया था, तो आपके जो हुमायूं थे इनको उन्नीस सौ चालीस में, सॉरी पंद्रह सौ चालीस में जो बिलग्राम का युद्ध हुआ था उसमें पराजित किया था। तो इतने क्वेश्चन आपके बनते हैं शेरशाह सूरी से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन से, सॉरी अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के कुल कितने अधिवेशन हुए थे। चलिए यहाँ पर आपका आंसर राइट क्या हो जाएगा, बताइएगा कि अठारह सौ पचासी से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक उत्तर प्रदेश में जो कांग्रेस के अधिवेशन हुए कितने हुए थे, तो नोट कर लीजिएगा नौ अधिवेशन हुए। कितने हुए, नौ अधिवेशन। आपके उत्तर प्रदेश की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, आपके उत्तर प्रदेश की बात कर रहा है, तो ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर बन जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर है नाई धोबी बंद नमक आंदोलन किसान सभा द्वारा कहाँ चलाया गया था। नाई धोबी बंद आंदोलन, है ना, याद रखिएगा कि नाई धोबी बंद नमक आंदोलन किसान सभा द्वारा कब, ये कहाँ चला गया था, कहाँ चला गया था, ये प्रतापगढ़ जिले में चला गया था। इसका ऑप्शन बनेगा ए नंबर, ये प्रतापगढ़ में चलाया गया था। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपको कौन सा, तो आपका ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है, उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है। देखो एक वीडियो देखने से अगर एक भी क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाए, अर्थात आपके एग्जाम में मिल जाए, तो समझो कि आपका मेहनत सही हो गया। अब वो क्वेश्चन आपका सरल हो या कठिन हो, आपको आता हो या ना आता हो, लेकिन अगर एक वीडियो से एक क्वेश्चन मिल जाता है तो समझो कि आपका क्या हुआ, कि इस वीडियो को देखने से मतलब आपका क्या हुआ, फायदा हो गया। तो देखिए बताइए भाई उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाते हैं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बनेगा आपका यहाँ पर ए नंबर, चौबीस जनवरी को मनाते हैं, चौबीस जनवरी ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, उत्तर प्रदेश की राजधानी उन्नीस सौ इक्कीस में कहाँ से स्थानांतरित कर लखनऊ लाई गई थी।
ये बताइएगा कि उत्तर प्रदेश की राजधानी 1921 में कहाँ से स्थानांतरित करके लखनऊ लाई गई थी? लखनऊ लाई गई थी, यहाँ पर आपको जवाब देना है। चलिए यहाँ पर आंसर आ रहा है आपका आगरा से। भैया आगरा से है क्या? ये 1921 की बात हो रही है, है ना? आप लोग बहुत पहले की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा प्रयागराज, जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा, प्रयागराज इसका आंसर बनेगा। ठीक है, प्रयागराज से लाई गई थी उन्नीस सौ इक्कीस में। अगला क्वेश्चन दिया गया है, छठवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व में, छठवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व के दौरान मथुरा के आसपास का जो क्षेत्र था उसे कहा जाता था। चलिए बताइएगा कि सोलहवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व के दौरान मथुरा के आसपास के क्षेत्र को कहा जाता था, क्या कहते थे? यहाँ पर आपको देना है ना, आपका आंसर क्या हो जाएगा? सूरसेन, है ना, बोलते ना सूरसेन, तो आंसर क्या बन जाएगा यहाँ पर आपका सी नंबर है। आपको पता है कि सौरसेनी जो नाम पड़ा है इन्हीं के उद्देश्य से ही पड़ा है कि मथुरा के आसपास क्षेत्र में सौरसेन नामक एक राजा हुआ करते थे, ठीक है ना। तो सौरसेनी अपभ्रंश यहीं से विकसित आपकी हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया है सारनाथ का प्राचीन नाम क्या था? सारनाथ का प्राचीन नाम क्या था? यहाँ पर आपको जवाब देना है। चलिए तो देखिए आपका सारनाथ का अगर हम बात करते हैं तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर कौन सा भाई? चलिए देखिए यहाँ पर दिया गया आपका सारना, सॉरी यहाँ पर दिया ईशान पत्तन और आपका मृगदाव, मतलब आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। इसका डी नंबर बनेगा कि आपके यहाँ पर आपका जो बी और सी अर्थात यहाँ पर ईशान पत्तन भी और आपके मृगदाव के नाम से भी जानते थे आपके यहाँ पर किसी सारनाथ को। देखो यहाँ पर ऋषि पत्तन बोल देते हैं, इसे बोलते हैं ईशान पत्तन जो लिखा है इसे ऋषि पत्तन भी बोल बोला जाता था, ठीक है ना, वही आपका ईशान पत्तन या ऋषि पत्तन। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कुशीनारा किसकी राजधानी थी? कुशीनारा किसकी राजधानी थी? यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? चलिए कुशीनारा की अगर बात करते हैं ये मल्लों की थी। किसकी थी? मल्लों की थी। ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर आपका सी नंबर हो जाएगा, मल्लों की हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर दिया है भारत छोड़ो आंदोलन के समय किस जिले में समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? भारत छोड़ो आंदोलन के समय किस जिले में समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? देखिए कितनी बार ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय जिले में समानांतर सरकार की जो स्थापना की गई थी वो कहां पर की गई थी? ऑप्शन आ रहा है बी नंबर बलिया, बिल्कुल सही जवाब है आपका बलिया, यहाँ पर आंसर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है गुप्त काल का पक्की ईंटों से बना भीतर गांव का मंदिर स्थित है। ये देखिए आपका एक मंदिर है जो कि गुप्त काल का है और ईंटों से बना हुआ ये मंदिर है। भीतर गांव का मंदिर कहां पर पड़ता है? तो याद रखिए आपके कानपुर देहात में, है ना। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, ये कानपुर देहात में पड़ता है, याद रखिए ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर भीतर गांव, ठीक है ना, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि वह स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन की किसी घटना से नहीं रहा है, किसी घटना से नहीं रहा है, सारनाथ, सांची, बोध गया और आपका कुशीनारा। अब आप लोग जवाब दीजिए इसका आंसर क्या हो सकता है। अब संकिसा तो ऑप्शन तो दिया नहीं है जो आप लोग संकिसा ढूंढ रहे हैं, यहाँ पर आपसे दिया गया है कौन सा ऑप्शन? चलिए सारनाथ, बोध गया, कुशीनारा और आपका सांची।
ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर आपका बी नंबर सांची, मतलब आपका जवाब बिल्कुल सही है सांची, क्योंकि यहाँ पर इनके जन्म से, मतलब ना इनके जन्म से है, ना ज्ञान से है, ना किसी से है। लेकिन क्या हुआ था कि लास्ट में क्या हुआ कि जो सांची है, सांची, तो यहाँ पर इनका सबसे बड़ा क्या है, बौद्ध मठ जो बना है यहीं पर बना हुआ है। तो ऑप्शन आपका हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। ये सांची कहाँ पड़ता है, तो आपके एमपी के भोपाल में है ना, तो आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर एमपी। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि चौरी चौरा घटना कब घटित हुई थी। चौरी चौरा घटना जो आपकी घटित हुई, ये कब घटित हुई थी, यहाँ पर आंसर देना है, आपका सही आंसर क्या हो जाएगा। चलिए भाई, चौरी चौरा घटना आपकी कब घटित हुई थी, 1922 को घटित हुई। अच्छा, तो ये बताइए कब घट, मतलब कह सकते हैं कि कौन सा डेट हो जाएगा, ए नंबर बिल्कुल सही है, यहाँ पर ए नंबर को लॉक करेंगे, 5 फरवरी 1922 आंसर आपका राइट हो जाएगा, है ना। अब 4 फरवरी ऑप्शन में तो दिया नहीं जो आप लोग ढूंढ रहे हो, हमने बताया भी था कि करंट अफेयर है ना, करंट अफेयर के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपका 5 फरवरी दिया गया है, है ना, तो ऑप्शन क्या होगा, ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर दिया गया है संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर कब उत्तर प्रदेश किया गया। संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर कब उत्तर प्रदेश किया गया, यहाँ पर आंसर दीजिएगा। ये भी क्वेश्चन आपका बहुत बार पूछा गया है, यहाँ पर देखिएगा आपका आंसर क्या हो जाएगा। तो देखो भाई, उत्तर प्रदेश नाम रखा गया, यहाँ पर देखिए 24, मतलब आंसर बनेगा यहाँ पर बी नंबर कि 24 जनवरी 1950 इसका ऑप्शन है, आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। जो लोग पहली बार जुड़ रहे हैं भाई, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक भाई वीडियो को लाइक नहीं किया है तो ईमानदारी से वीडियो को लाइक शेयर करते रहिएगा, ठीक है ना। चलिए, इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का जो नेता था वो कौन था। चलिए, यहाँ पर आप लोगों की मेहनत बेकार में नहीं जाएगी, है ना। आप लोग सोचो कि हम पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और ये मिलेगा नहीं, तो ऐसा नहीं है, है ना, मिलेगा जरूर 100%, ठीक है ना। आपके लेखपाल एग्जाम में, आपके और आपके वीडियो एग्जाम में, है ना, इनमें तो क्वेश्चन मिलना ही मिलना है, भरमार होगी। तो देखिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन संग्राम का जो नेता था वो कौन था। यहाँ पर आंसर आ रहा है आपका लियाकत अली खान। देखिए आपका आंसर हो जाएगा मौलवी लियाकत अली खान, जिसका ऑप्शन आया है बिल्कुल राइट होगा, डी नंबर है आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया। और ये भी क्वेश्चन बहुत बार आया है, मतलब अथाह बार आया, मतलब बहुत बार ही क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि जो मोती मस्जिद है आगरा में वो किसने बनवाया था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए सभी को जवाब लगभग आ गया है। चलिए यहाँ पर आंसर देना है सत्रह नंबर में, सत्रह का जवाब क्या हो जाएगा, बी नंबर। यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी हो जाएगा, यहाँ पर शाहजहां जिसका ऑप्शन आया है बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आप लोग यार सच में यार वीडियो को लाइक शेयर बिल्कुल नहीं करते हो, कभी कभी लगता है तो बस आप लोगों के साथ टाइम पास हम भी किया करें, जैसे कि आप लोग किसी के साथ टाइम पास करते रहते हो ना कि मतलब तुम लोगों को कंटेंट भी दिया जाता है, इसके कंटेंट के बाद भी लाइक शेयर भी नहीं करते हो, तो ऐसा लगता है कि आप लोगों के साथ भी कोई टाइम पास करे तो ज़्यादा सही है। और अच्छी बात होती है, यूट्यूब में टाइम पास कराने वाले बहुत मजा देने वाले बहुत लोग होते हैं। आप किसी चैनल में जाइए, फिर पंद्रह बीस क्वेश्चन होंगे, फिर वैसे ऐसे क्वेश्चन होंगे, फिर एक घंटा आप लोग लगो लगे रहोगे, बढ़िया से टाइम पास हो जाता है। तब वहाँ पर क्या होता है, आप लोग लाइक शेयर कर भी देते हो, मतलब बोलने की जरूरत भी नहीं पड़ती है। जहाँ पर आपको ज्ञान मिल रहा है, जहाँ पर टाइम का बचत हो रहा है, है ना, वहाँ पर आप लोगों को लाइक शेयर से कोई मतलब ही नहीं होता है कि कम से कम डेली क्लास लेते हैं, कुछ ज्ञान मिल रहा है तो कुछ ना कुछ तो कर देना चाहिए।
चलिए यहाँ पर देखिए ऑप्शन भी हो जाएगा शाहजहां ने। यहाँ पर आंसर कई बार पूछा भी गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन संगठन की स्थापना की गई थी। हिंदुस्तान रिपब्लिकन संगठन की स्थापना की गई थी, यहाँ पर अठारह का ऑप्शन बताना है आपका सही जवाब। तो देखिए आपके हिंदुस्तान रिपब्लिकन संगठन की स्थापना आपके कानपुर में, कहाँ पर है? आपके कानपुर में, जिसका ऑप्शन आया है यहाँ पर नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा कानपुर में। अगला क्वेश्चन आपसे दिया है कि अठारह सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन में बरेली में किसने नेतृत्व किया था? देखो बरेली में पूछ लिया है, बताइएगा बरेली में जो आंदोलन किया था वो किसने नेतृत्व किया था? उन्नीस का ऑप्शन क्या बन जाएगा बरेली में? तो आपके खान बहादुर, कौन थे भाई? खान बहादुर थे। इसका ऑप्शन आपका ए नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए बी नंबर मतलब भाई कुंवर सिंह आपके यहाँ के नहीं थे, है ना। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, ये आरा से थी, जो बिहार के आरा से। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, क्या रहा है कानपुर षड्यंत्र मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध था? कानपुर षड्यंत्र मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं के लिए था? तो यहाँ पर देखिए कानपुर षड्यंत्र बीस नंबर में ऑप्शन क्या बन जाएगा? ये है आपका साम्यवादी आंदोलन चला गया था। कौन? साम्यवादी, जो का ऑप्शन हो जाएगा कौन सा? यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा, सी नंबर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, मथुरा कला किसके काल में अपने शीर्ष पर था? मथुरा कला किसके काल में अपने शीर्ष पर था? मथुरा कला। तो ये देखिए कुषाणों के काल में यहाँ पर एक पता है कि कुषाणों का यहाँ पर जो बनाया गया है संग्रहालय भी आपका है मथुरा में, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर हो जाएगा कुषाण में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी को महारानी घोषणा पत्र को इलाहाबाद में किसने पढ़कर सुनाया था? तो चलिए बताइएगा कि एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी घोषणा पत्र को इलाहाबाद में किसने पढ़कर सुनाया था? विलियम बेंटिंक थे क्या या कैनिंग थे? यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर कैनिंग। देखिए बिल्कुल सही है, जो कि पहले वायसराय भी यही थी, है ना, पहले वायसराय इन्हीं को बनाया गया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर पी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, छठी सदी बीसी के दौरान छेदी कहा जाता था। चलिए छठी सदी बीसी के दौरान कहा जाता था, यहाँ पर छेदी किसे कहते थे? तो चलिए बताइएगा, मतलब ये छठी ईस्वी पूर्व की बात कह रहा है, छठी ईस्वी पूर्व की बात कह रहा है कि छेदी किसे कहा जाता था? तो छेदी कहते थे बुंदेलखंड क्षेत्र को। किसे? बुंदेलखंड क्षेत्र को। ऑप्शन इसका आपका ए हो जाएगा। इसी प्रकार का क्वेश्चन अभी आपके, आपके कह सकते हैं कि RO एग्जाम में पूछा गया था, है ना, इसी प्रकार के एग्जाम पूछा भी गया था, लगभग मतलब बुंदेलखंड के बारे में शायद पूछा गया था या किसी के बारे में पूछा गया था। तो ऐसे क्वेश्चन आपके बनते हैं इस समय। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा हम यहाँ पर आ, कुछ ऑब्जेक्टिव पढ़ते हैं, इसके बाद कुछ और भी थ्योरी है इसमें, तो उस थ्योरी को भी पढ़ेंगे। इससे रिलेटेड आपको पूरी पूरी थ्योरी मिलेगी, मतलब कुछ क्वेश्चन आपको मिलेंगे। देखिए कानपुर की अगर हम बात करते हैं तो कानपुर में नेतृत्व किया था नाना साहब और विद्रोह को समाप्त किया था कैंपबेल ने, ठीक है, कैंपबेल ने। लखनऊ में थी बेगम हजरत महल और आपका इसका विद्रोह को समाप्त किया था आपके कैंपबेल ने, ठीक है। झांसी की बात करते हैं तो आपके महारानी लक्ष्मीबाई थी और इसको समाप्त किया था, अर्थात कह सकते हैं यहाँ के युद्ध को समाप्त किया था किसने? आपके ह्यूरोज ने। बरेली में थे आपके खान खान बहादुर खान थे, बरेली में खान बहादुर खान थे और इस मतलब यहाँ के युद्ध को अर्थात दमन किया था आपके कैंपबेल ने। प्रयागराज में लियाकत अली थे और इसका जो दमन किया था अर्थात तो यहाँ पर दमन किया था जनरल नील, ठीक है ना। फैजाबाद अर्थात अयोध्या में थे मौलवी अहमदुल्ला, जिस पर 50 हजार का जुर्माना भी लगाया था और यहाँ पर भी थे कौन, कैंपबेल थे। अगर बात करते हैं कालपी में, तो कालपी में आपके तात्या टोपे भी थे, ठीक है। मथुरा में देवी सिंह थे, मेरठ में आपके कदम सिंह थे, ठीक है। तो इसको आप लोग नोट करिएगा। अगला यहाँ पर देख सकते हैं गोरखपुर में, तो गोरखपुर में थे गजाधर, ठीक है। ये क्वेश्चन I am P है, इसको नोट कर लीजिएगा। गोरखपुर में आपके जिसने नेतृत्व किया था किसने, गजाधर सिंह ने किया था। चलिए अगला पॉइंट आपसे दिया गया है कि जिला और मुख्यालय, ठीक है। जी हाँ, जी हाँ बिल्कुल। देखो ये लोगों का कमेंट आया है कि RO में पूछा गया था, जोजाक भुक्ति पूछा गया था, है ना। चलिए यहाँ पर बताइएगा जिला है और आपका मुख्यालय, जो कि इन्हीं में क्वेश्चन पूछेगा, अगर पूछेगा तो यही पूछेगा। अमेठी का मुख्यालय कहाँ पर है, तो आपके गौरीगंज है। अदर जितने भी आपको छूट जाएंगे वो उनका मुख्यालय वहीं पर रहेगा, लेकिन ये ऐसे कुछ मुख्यालय हैं, पांच छह मुख्यालय हैं जिनका मुख्यालय परिवर्तन है। जैसे अमेठी का मुख्यालय है गौरीगंज है, अंबेडकर नगर का अकबरपुर है, कौशाम्बी का मंझनपुर है, कुशीनगर का है क्या, तो आपका पडरौना है, कानपुर देहात का अकबरपुर माती है, गौतम बुद्ध नगर का आपका नोएडा है, जौलान का क्या है उरई है, फर्रुखाबाद का फतेहगढ़ है, ठीक है ना। और संभल का अगर बात करते हैं, संभल का जो आपका है मुख्यालय वो आपके पवासा में, सोनभद्र का रॉबर्ट्सगंज है, सिद्धार्थनगर का नौगढ़ है और संत कबीर खलीलाबाद। मतलब ये जो हमने आपको पढ़ाया है, है ना, इसको एक बार स्क्रीनशॉट लीजिएगा। और ये जो हमने पढ़ाया है वो ऐसे मुख्यालय हैं जिनके मुख्यालय दूसरी जगह है, लेकिन अदर जितने भी आपके जिले हैं उनके मुख्यालय वहीं पर आपको मिलेंगे, जो कि नाम होगा उन्हीं से रिलेटेड आपके होंगे, लेकिन इनको आपको याद रख लेना है, इनके जो मुख्यालय है वो दूसरी जगह है। नोट कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट ले लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है उत्तर प्रदेश के नगर निगम। तो देखिए भैया आपको पढ़ाया गया है कि उत्तर प्रदेश में सत्रह नगर निगम है, देख लीजिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और काफी लोग गलती कर भी देते हैं। क्वेश्चन और भी मिलेंगे, अभी परेशान मत होइए, इसी से रिलेटेड अभी क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, इसीलिए हम आपको ये पढ़ा दे रहे हैं क्योंकि आप लोग थ्योरी में ये पढ़ते नहीं होंगे जो हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर लखनऊ सबसे पहले आपको याद रखिए, लखनऊ मुख्यालय जो आपका नगर निगम हो गया। आगरा भी क्या है नगर निगम में आता है, कानपुर भी नगर निगम में है, प्रयागराज भी क्या है नगर निगम में है, ठीक है ना। एक क्रम से आपके हैं, वाराणसी नगर निगम है, मेरठ भी वाराणसी से है। जो लोग जहां से हैं तो वो कमेंट करते रहे भाई कि हम यहाँ से हैं, ठीक है ना। जो लोग जहां से हैं कमेंट करते रहे। गोरखपुर ये भी नगर निगम है, बरेली नगर निगम है, ठीक है ना। और आपका गाजियाबाद भी है आपका नगर निगम है, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं जो सहारनपुर है, सहारनपुर भी नगर निगम में है, झांसी नगर निगम है, मुरादाबाद नगर निगम है, अलीगढ़ नगर निगम में है, फिरोजाबाद आपका नगर निगम है, अयोध्या भी है और मथुरा वृंदावन भी है और आपका शाहजहांपुर भी है। मतलब यहाँ पर देख सकते हैं जो आपके ये क्वेश्चन बनता है ना कि इनमें से कौन नहीं है, तो ऑप्शन में कभी-कभी अयोध्या आ जाता था। अब अयोध्या भी क्या है, तो अयोध्या भी क्या है भाई, ये भी नगर निगम में है। तो फिरोजाबाद, अलीगढ़ है ना, ऑप्शन जब देता है तो यही वाले ऑप्शन देता है, या तो आपको देगा कौन सा, यहाँ पर देगा मुरादाबाद, अलीगढ़, फिरोजाबाद, अयोध्या, कहेगा इनमें से कौन नहीं है। तो लेकिन याद रखिए ये समय आपके सभी हो गए हैं जो कि आपके सामने है, इसको नोट कर लीजिएगा। हाँ, यहाँ पर अगर पूछे सत्रहवां नंबर का तो कौन है, तो शाहजहांपुर है, जो कि राम प्रसाद बिस्मिल का ये जन्मस्थली है और दो हज़ार अठारह में घोषित किया गया था, ठीक है।
चलिए, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर मैं पाकिस्तान से हूँ, क्या बात है। यहाँ पर बताइए, अगला क्वेश्चन दिया गया है, प्रदेश में मंडलों की संख्या 18 है जो कि निम्नलिखित में से है। 18 मंडल में कौन है? तो आपका लखनऊ मंडल से कौन कौन है, कमेंट करें। मेरठ, कानपुर, अयोध्या, मुरादाबाद, आगरा, अलीगढ़, चित्रकूट धाम जो कि मुख्यालय कहाँ पर है, बांदा है, प्रयागराज और आपका आजमगढ़ हो गया, ठीक है। अगला दिया गया है बरेली, सहारनपुर, देवी पाटन मुख्यालय, मतलब जो गोंडा में है, बस्ती, गोरखपुर, झांसी, वाराणसी और आपका मिर्जापुर, ये क्या है आपके मंडल है, ठीक है, क्या है, मंडल है, ठीक है। अगला यहाँ पर देखिए क्वेश्चन आपके आगे है, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए क्वेश्चन दिया, प्रदेश में मंडलों की संख्या कितनी है? प्रदेश में मंडलों की जो संख्या है वो कितनी है? अब आप लोग गलती नहीं करोगे, हमें पता है। चलिए प्रदेश में मंडलों की जो संख्या है वो आपकी कितनी है, जवाब दीजिएगा। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, प्रयास करिए कि जितने भी क्वेश्चन हमने पढ़ाया है, अभी अभी दिखाया है, क्योंकि वही क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, तो वो क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर सही करें, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन आपका आ गया है, तो लगभग सभी का जवाब आ गया है अठारह, है ना, क्या हो गया है, तो अठारह आपका आंसर बिल्कुल सही है, बी नंबर हो जाएगा कि आपकी मंडलों की संख्या आपकी अठारह है। अगला क्वेश्चन दिया है, सर्वाधिक जिलों की संख्या किस मंडल में है? सर्वाधिक जिलों की संख्या किस मंडल में है, इसका जवाब दीजिए। ये क्वेश्चन जवाब दीजिए। यहाँ पर सर्वाधिक जिलों की जो संख्या है वो आपके किस मंडल में है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो भैया आपको जवाब देना है यहाँ पर टू का ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर, ये आपके मेरठ मंडल में है। कभी भाई मेरठ मंडल में आपके छह जिले हैं। देखो छह जिले कहाँ पड़ते हैं आपके लखनऊ में भी हैं। देखो छह जिले कहाँ हैं, लखनऊ में भी छह जिले हैं, मेरठ में भी छह जिले हैं, कानपुर नगर में भी छह जिले हैं, याद रखिएगा। मतलब आपके लखनऊ मंडल, मेरठ मंडल और कानपुर मंडल ये बिल्कुल बराबर मंडल है, अर्थात छह छह जिले मिलाकर बनाए गए हैं। इसमें से ऑप्शन कौन हो जाएगा, मेरठ मंडल है जो आपके छह जिले हैं, मेरठ, हापुड़, बागपत, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर और गाजियाबाद, ये मेरठ मंडल में आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर देखो, सबसे प्रदेश का सबसे नवीनतम गठित मंडल कौन सा है? प्रदेश का सबसे नवीनतम गठित मंडल इनमें से कौन सा है? तो देखिए भाई यहाँ पर नवीनतम जो है इसका आंसर क्या हो जाएगा? चलिए इसका आंसर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर मेरठ जो आपका है, कौन? मेरठ जो आपका है मेरठ, और मेरठ, मेरठ में आप तो अलीगढ़ है ना, अलीगढ़ जो ऑप्शन है सी नंबर, मतलब जो आपका है अलीगढ़ जो मंडल है ये सबसे नवीनतम है अलीगढ़। अब अगर हम बात करते हैं अलीगढ़, तो भाई अलीगढ़ में कौन कौन से आ जाते हैं? इसमें आते हैं चार जिले, अलीगढ़ में आते हैं चार जिले, वो कौन होते हैं? तो आपके देखिए अलीगढ़ हो गया, हाथरस हो गया, कासगंज हो गया और एटा। याद रखिए अलीगढ़ में कौन आते हैं? चार जिले आते हैं, अलीगढ़, हाथरस, कासगंज और एटा होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? ये तो आप लोग बता ही सकते हैं, क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो आपका लखीमपुर खीरी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, चलिए अगला क्वेश्चन दिया है, अमेठी जिले का मुख्यालय आप लोग बताइएगा। अभी अभी देखो हमने सब कुछ कवर करा दिया है, ताकि आप लोग ये नहीं कह सकते कि सर ये क्वेश्चन आपने बताया नहीं है ना। तो चलिए बताइएगा अमेठी जिले का मुख्यालय, अमेठी जिले का मुख्यालय बताइएगा। अभी जो मंडल हम आपको पढ़ा रहे हैं ना उसको अभी दिखा देंगे इस वीडियो के अंत में। तो चलिए अमेठी जिले का जो मुख्यालय है वो आपके कहाँ पर है, फाइव नंबर में। ऑप्शन यहाँ पर फाइव का आ रहा है, यहाँ पर सी नंबर गौरीगंज। क्या है भाई? गौरीगंज ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर गौरीगंज, ठीक है ना, क्लियर हो गया है। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है, नौगढ़ किस जिले का मुख्यालय है? नौगढ़ किस जिले का मुख्यालय है?
नौगढ़ किस जिले का मुख्यालय है? ये आप राइट रखिए, याद रखिए, आपके सिद्धार्थ नगर का है। ऑप्शन सी हो जाएगा, ये सिद्धार्थ नगर का है। संत कबीर नगर का पड़रौना है भाई, <laughs> कबीर नगर का पड़रौना, यहाँ पर सिद्धार्थ नगर पूछा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश विधानसभा के सदस्यों की जो कुल संख्या है वो आपकी कितनी है? सेवन का जवाब दीजिएगा कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश विधानसभा के सदस्यों की जो संख्या है वो आपकी कितनी है। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए 600, इसका छह, चार सौ तीन होगा या 404 होगा। तो भाई यहाँ पर मिला के दोनों, अगर दोनों को मिला के किया जाए, जो आपका एक हुआ करता था कौन सा बोलते हैं ना वो एनआरआई जिसे बोल देते हैं ना, तो उसके हिसाब से तो आपका 404 होगा। लेकिन यहाँ पर भाई कौन सा आंसर सही करा गया है? आपका 404 सही किया गया है। लेकिन अगर वर्तमान अगर लगा दिया है, अगर वर्तमान लगा दिया है तो यहाँ पर आपको क्या सही करना है, वर्तमान यहाँ पर क्या हो जाएगा, तब आपको भाई यहाँ पर 403 सही करना पड़ेगा। वर्तमान के हिसाब से कहीं ना कहीं देखा जाए तो आपको 403 ही सही करना पड़ेगा, है ना। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि उत्तर प्रदेश की प्रथम मुख्यमंत्री आपके कौन है? उत्तर प्रदेश की प्रथम मुख्यमंत्री पूछा गया है। अब बताइए यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो प्रथम प्रथम मुख्यमंत्री थे गोविंद बल्लभ पंत। कौन थे? गोविंद बल्लभ पंत थे। तो ऑप्शन क्या बन जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा आपका ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है ए वह एकमात्र गति जो उत्तर प्रदेश के अलावा उत्तराखंड के मुख्यमंत्री आपके रहे हैं। मतलब वह एकमात्र व्यक्ति यहाँ पर होना चाहिए, गति दे दिया है, वह एकमात्र व्यक्ति जो उत्तर प्रदेश के अलावा उत्तराखंड के भी मुख्यमंत्री आपके रहे हैं। अब बताइए कि यहाँ पर बताइए उत्तराखंड के भी आपके मुख्यमंत्री रह चुके हैं। यहाँ पर नाम है आपका नारायण दत्त तिवारी। क्या है भाई? नारायण दत्त तिवारी है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है कि उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री आपकी कौन सी है? उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्य महिला मुख्यमंत्री कौन सी है? अब आप बताइए क्या हो जाएगा, बी नंबर, यहाँ पर बी नंबर श्रीमती सरोजिनी नायडू आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री होने के साथ साथ भारत के प्रधानमंत्री होने का भी गौरव प्राप्त है? अर्थात ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे हैं और भारत के प्रधानमंत्री भी रहे हैं। अब बताइए यहाँ पर आंसर क्या हो सकता है। चलिए ग्यारह नंबर की बात करते हैं तो काफी लोग जवाब दे रहे हैं ए नंबर। भैया मुलायम सिंह यादव नहीं है, मुलायम सिंह यादव इसमें से नहीं है, है ना। ग्यारह का जवाब दीजिए। चलिए वीपी सिंह जी ने बोलते हैं, याद रखिएगा यहाँ पर, सॉरी इसमें क्या दिखा, अच्छा अच्छा रुकिए रुकिए रुकिए, उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री है ना सुचेता कृपलानी होगा। कौन? ए नंबर होगा भाई। हाँ जी हाँ, इसमें सुचेता कृपलानी यहाँ पर ए नंबर ही होगा। ठीक है, ए नंबर सुचेता कृपलानी होगा, सुचेता कृपलानी होंगे। ठीक है, हमने ध्यान नहीं दिया था, ठीक है ना। हाँ, यहाँ पर जो टाइपिंग गलत है लेकिन आंसर यहाँ पर सही दिया गया था, श्रीमती सुचेता कृपलानी है। ठीक है, चलिए पहली महिला मुख्यमंत्री, ठीक है, हमने ध्यान नहीं दिया था यहाँ पर, इसको हमने ध्यान नहीं दिया, इसको ध्यान दिया। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री होने के साथ ही साथ भारत के प्रधानमंत्री होने का भी गौरव प्राप्त है? यहाँ पर है आपके वीपी सिंह। क्या है आपके वीपी सिंह, मतलब विश्वनाथ प्रताप सिंह जी ने बोलते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर है, राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश के प्रथम विधानसभा का गठन जो हुआ ये कब हुआ था? उत्तर प्रदेश का प्रथम विधानसभा का गठन ये हुआ था आठ मार्च को, और आठ मार्च अगर बात करते हैं तो ये भी डेट याद रखिए उन्नीस इसका मतलब ये हुआ कि आपका आंसर हो जाएगा कौन सा, 8 मार्च उन्नीस सौ बावन को उत्तर प्रदेश प्रथम विधानसभा का गठन किया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक 4 बार मुख्यमंत्री बनने का जो गौरव प्राप्त हुआ है किसे, मतलब उत्तर प्रदेश के 4 बार मुख्यमंत्री कौन बने हैं, यहाँ पर जवाब दीजिएगा भाई। चलिए, चंद्रभान गुप्ता, नारायण दत्त तिवारी, मुलायम सिंह, सुश्री मायावती, इनमें से कौन आंसर होगा? तो चलिए यहाँ पर आंसर आ रहा है आपका बी नंबर और डी नंबर। चलिए यहाँ पर आंसर आपका मुलायम सिंह भी कह रहे हैं, मुलायम नहीं हुई मायावती है, याद रखिए। ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर। अगर मुलायम यादव जी अगर अपने पुत्र को अर्थात अखिलेश जी को ना बनाते मुख्यमंत्री, तो भैया यहाँ पर कह सकते हैं ये भी आपके इसी की श्रेणी में आ जाते, लेकिन यहाँ पर मुलायम जी ने अपने पुत्र को अर्थात अखिलेश जी को बना दिया, इस कारण से कौन हो जाएंगे, सुश्री मायावती हो जाएंगी। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए कुछ ना कुछ यहाँ पर अपना नाम तो कमा ही लिया है ना। चलिए आगे बने या ना बने, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया गया है विधानसभा अध्यक्ष जिन्होंने मुख्यमंत्री पद को भी सुशोभित किया है। यहाँ पर बताइए जो विधानसभा अध्यक्ष भी रहे हैं और इन्होंने मुख्यमंत्री पद को भी सुशोभित किया है, यहाँ पर इनका नाम क्या हो जाएगा? चलिए बहुत अच्छे, यहाँ पर देखिए एक <laughs> यहाँ पर जो आपका आंसर हो जाएगा चौदह नंबर में वो क्या हो जाएगा? चलिए चौदह का ऑप्शन ए आ रहा है, चौदह का डी आ रहा है। अब आप ही बताइए, आप ही लोग कंफ्यूज हो, है ना। यहाँ पर जो आपके थे श्री बनारसी दास हैं, इनका नाम है, ये विधानसभा अध्यक्ष भी रहे हैं और आपके मुख्यमंत्री भी रहे हैं, तो इनका नाम है आपका सी नंबर श्री, श्री बनारसी दास। क्या बनेगा भाई यहाँ पर सी नंबर बनारसी, सी नंबर नहीं होगा, बनारसी दास होगा इसका। बनारसी दास ऑप्शन बनेगा कौन सा, यहाँ पर ए नंबर आपका राइट हो जाएगा बनारसी दास। ठीक है, बनारसी दास होगा। यहाँ भी आपके क्या है सी लिख दिया है, लेकिन आपको होना चाहिए बनारसी दास। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया है उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त का पद सृजित किया गया। उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त की बात किया गया है तो लोकायुक्त इनमें से कौन थे, मतलब कब सृजन किया गया, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, तो उन्नीस सौ पचहत्तर में। क्या भाई उन्नीस सौ पचहत्तर, यहाँ पर आंसर बनेगा ए नंबर उन्नीस सौ पचहत्तर। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में नहीं है। अब आप लोग बताइए कि उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में है क्या, है कि नहीं है। देख लीजिए हमारा थंबनेल देखिए जल्दी से, थंबनेल में बना हुआ है ना लोगो, देख लीजिए क्या है क्या नहीं है, जल्दी से नकल करना सीखिए। इंटरव्यू में पूछ लिया जाए कि आपके इस नोट में क्या है तो नोट डाल के चले जाया करिए। अब यहाँ पर बताइए क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पर आंसर आपका राइट हो जाएगा सोलह नंबर में, सोलह का आंसर हो जाएगा मोर नहीं है भाई, क्या नहीं है भाई, मोर नहीं है। वहीं पर मछलियां, धनुष, तीर तो आपके है ही है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प दिया है तो राजकीय पुष्प क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा टेसू हो जाएगा, जिसे हम लोग पलाश कहते हैं ना, टेसू को पलाश कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है। अब राजकीय पक्षी आप कहो कि सर राजकीय पक्षी तो नहीं पूछा जाएगा, पूछा जाएगा, ये कोई जरूरी नहीं है कि ना पूछा जाए, पूछ ले, पूछा जा सकता है। चलिए यहाँ पर बताइए आपका जवाब अठारह नंबर में, अठारह का जवाब क्या हो जाएगा, ए नंबर होगा। तो चलिए अठारह का आंसर हो जाएगा ए नंबर, उत्तर प्रदेश का सारस है। क्या हो जाएगा, सारस। अब क्या होता है कि एग्जाम के समय जब बैठे होते हैं ना तो जल्दी जल्दी, बहुत जल्दी होती है कि कितनी जल्दी हम अपने आप को ब्रिलियंट साबित कर लें और पेपर की घंटे लगने से पहले हम कह दें मैम मेरा पेपर हो गया। अब इसी जल्दी के चक्कर में क्या हुआ कि यहाँ पर उत्तर प्रदेश है, शायद मोर मोर लगा देंगे, जल्दीबाजी में मोर लगा देते हैं। तो याद रखिए इसको थोड़ा सा ध्यान से लगाया करें, कोई भी टेस्ट पेपर चाहे सरल हो चाहे कठिन। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे। उत्तर प्रदेश विधानसभा के पहले अध्यक्ष पूछा गया है पुरुषोत्तम दास टंडन, जो कि ऑप्शन आपका भी हो जाएगा पुरुषोत्तम दास टंडन हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि राज्य की सत्रहवीं विधानसभा चुनाव 2017 में महिलाएँ निर्वाचित हुई थी। मतलब जो सत्रहवीं विधानसभा थी इसमें महिलाओं की जो संख्या थी निर्वाचित हुई थी वो कितनी हुई थी? यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बयालीस, बयालीस हो जाएगा, यहाँ पर ए नंबर हो जाएगा भाई बयालीस, बयालीस महिलाएँ थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया है, गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय क्या है? गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए आंसर क्या बनेगा? नोएडा बनेगा क्या भाई? यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका नोएडा, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पर? नोएडा हो जाएगा, नोएडा। ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर? डी नंबर नोएडा। अच्छा ये बताइए, रामाबाई नगर का नाम सुना है कि नहीं सुना है? चलिए ये बताइए, रामाबाई नगर का नाम किसी ने सुना है कि नहीं सुना है? अगर सुना है तो बताइए रामाबाई नगर किसे कहते हैं? रामाबाई नगर, इसके ऐसा नहीं कि हमने पढ़ाया नहीं है, पढ़ाया इसीलिए आपसे पूछ रहे हैं कि रामाबाई नगर को हमने पढ़ाया है तो बताइए किसे कहा जाता था? कानपुर में ही, बिल्कुल सही है। याद रखिए कानपुर को रामाबाई नगर भी पहले कहते थे, रा-, रामाबाई है ना, तो रामाबाई नगर है ये कानपुर का, अर्थात बोलते ना कि शायद पुराना नाम है, हाँ शायद इसका पुराना नाम था, ठीक है ना। तो याद रखिए ये कानपुर से रिलेटेड है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है अगला पॉइंट कि निम्नलिखित में से एक और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं। मतलब निम्नलिखित में से एक और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं, तो इनमें से कौन है जो नहीं रहे हैं? तो नित्यानंद स्वामी है ना, नित्यानंद स्वामी है, ये मुख्यमंत्री आपके नहीं है, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है क्या आपसे कि अब तक उत्तर प्रदेश में कितनी महिलाएँ मुख्यमंत्री आपकी रही हैं? अब तक कितनी महिलाएँ मुख्यमंत्री रही हैं? यहाँ पर क्या हो जाएगा? चलिए तेईस नंबर में तो भाई आपकी सिर्फ दो ही महिला रही हैं, है ना। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका सी हो जाएगा, दो रही हैं, मायावती हो गई और एक कौन रही है उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। दूसरी जो महिला मुख्यमंत्री रही है अपने उत्तर प्रदेश का, उसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अगला यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है कि विधानसभा चुनाव 2017 में कितनी सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित थी? 2017 में जो आपकी विधानसभा के चुनाव हुए थे उसमें से सीटें जो अनुसूचित थी, है ना, अनुसूचित सीटें थी वो जो आरक्षित रखी थी वो कितनी थी? तो चौरासी सीटें थी। कितनी? चौरासी। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर कौन सा, ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला यहाँ पर देखो, जो कि अभी हमने बताया था कि कुछ आपको पढ़ना है, जैसे कि अभी पूछा गया था कि सबसे बड़ा मंडल कौन सा है, तो लखनऊ मंडल, मेरठ मंडल और कानपुर मंडल में छह छह आपके जिले हैं। अब ये छह छह जिले जो भी मंडल से आप लोग बिलोंग करते हो तो पढ़ सकते हैं। जैसे लखनऊ के आसपास के एरिया में लखनऊ, हरदोई, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, बरेली, उन्नाव इसी के आसपास होते हैं। मेरठ का आसपास थोड़ा सा देखो, रट नहीं सकते, हमने कहा ना कि रट भी सकते हो रट भी नहीं सकते हो, लेकिन ऑप्शन तो लगा ही सकते हो ना। थोड़ा अगर एक बार पढ़ लोगे कि हाँ किस लोकेशन में पढ़ते हैं, कौन किस लोकेशन में है, आप लगा सकते हैं। मेरठ का अगर कोई निवासी है तो बता सकता है मेरठ, हापुड़, बागपत, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, ये इसके आसपास लगते हैं। अगर कानपुर मंडल की अगर बात करें तो कानपुर देहात, कानपुर नगर, औरैया, इटावा, कन्नौज, फर्रुखाबाद, ये कानपुर से रिलेटेड है, तो ये कानपुर के आसपास आपका हो जाएगा, है ना। अभी देखो दूसरों को नहीं मिल रहा, दूसरे लोगों को मिलेगा। अयोध्या के आसपास की अगर बात करते हैं तो पाँच जिले आपके हैं इस आपके कह सकते हैं, तो अयोध्या, अंबेडकर नगर, अमेठी, बाराबंकी और सुल्तानपुर, ये मंडल आते हैं, अर्थात पाँच जिले आते हैं किस मंडल में, अयोध्या मंडल के अंतर्गत आपके आते हैं, ठीक है। अगला दिया गया है मुरादाबाद मंडल में, तो मुरादाबाद एक क्या है, मंडल है, इसमें से मुरादाबाद, अमरोहा, संभल, बिजनौर और रामपुर, ये मुरादाबाद मंडल में आते हैं, जिसमें से पांच पांच जिले आपके हुए, है ना। अगला है बरेली मंडल, जिसमें चार जिले हैं और चार जिले वाले देख सकते हैं कितने हैं आपके यहाँ पर, और भी आपको मिलेंगे, जैसे बरेली में चार जिले, देवीपाटन, इसमें है गोरखपुर में और वाराणसी में आपके चार चार जिले हैं। तो भाई बरेली के आसपास जैसे बरेली, शाहजहांपुर और आपका पीलीभीत है ना, बदायूं, ये आपके हो गए। देवी पाटन में आपका गोंडा, बस्ती, श्रावस्ती, श्रावस्ती, बहराइच, बलरामपुर। गोरखपुर में आपका गोरखपुर, देवरिया, महाराजगंज, कुशीनगर हो गया, है ना। अगला दिया गया वाराणसी में, तो वाराणसी में आपका वाराणसी, गाजीपुर, जौनपुर, आपका चंदौली हो गया, जिसमें आपके चार जिले हैं। अब आपको दिया है आगरा मंडल, जिसमें आपके चार जिले हैं, मतलब अधिकतर देखा जाए तो चार मंडल ज्यादा हैं। तो देखिए आपके आगरा, आगरा वाले जो आपके हैं, जैसे आगरा, मैनपुरी, मथुरा और फिरोजाबाद, ये आपके हो गए आसपास के एरिया हो गए। अगला है अलीगढ़ मंडल में आपके चार जिले हैं, तो अलीगढ़ हो गया, हाथरस हो गया, कासगंज और एटा हो गया। अगला है चित्रकूट धाम मंडल, जिसमें चार जिले हैं, चित्रकूट, हमीरपुर, बांदा और महोबा, इसके अंतर्गत आपके हो गए, है ना। सबके नाम मिल गए हैं कि नहीं मिल गए हैं? प्रयागराज नहीं मिला था, प्रयागराज में भी चार जिले हैं, प्रयागराज, कौशाम्बी, प्रतापगढ़ और फतेहपुर। फतेहपुर वाले भी आपके किसमें हैं, तो आपके प्रयागराज मंडल में ही आपके हो जाएंगे। अगला है आजमगढ़ मंडल की अगर बात करते हैं तो इसमें आपके तीन जिले हैं, आपके आजमगढ़, बलिया, मऊ। सहारनपुर मंडल में भी तीन जिले हैं, सहारनपुर, शामली और मुजफ्फरनगर। बस्ती मंडल जो कि आपके तीन आपके हैं, तो बस्ती, संत कबीर नगर और आपका सिद्धार्थनगर। अगला है झांसी मंडल में तो तीन जिले, झांसी, जालौन और आपका ललितपुर। अगला है मिर्जापुर मंडल, तो तीन जिले आपके हैं, मिर्जापुर, भदोही और आपका सोनभद्र। अब यहाँ पर देखो जो पॉइंट पढ़ना था वो पॉइंट पढ़ना जो अभी क्वेश्चन हमने बताया था। क्वेश्चन ये पूछ लेता है सबसे बड़ा मंडल, सबसे छोटा मंडल और सबसे नवीनतम गठित मंडल। तो ये अठारहवां जो आपका है वो अलीगढ़ मंडल है। क्या है? अलीगढ़ मंडल है, जो नवीनतम है, अठारहवां मंडल है। अलीगढ़ मंडल को आगरा मंडल से हाथरस, कासगंज, अलीगढ़, एटा जिलों को काटकर बनाया गया है। अर्थात जो अलीगढ़ मंडल बना है, है ना, वो किसे किसे काटकर, तो आगरा मंडल से हाथरस को काटा गया है, कासगंज, अलीगढ़, कासगंज और अलीगढ़, एटा जिलों को काटकर बनाया गया है। तो इनको पॉइंट नोट करिएगा। आगरा मंडल में आपका हाथरस हो गया, कासगंज, अलीगढ़, एटा जिलों को काटकर बनाया गया, तो इसको पॉइंट आपको नोट कर लेना है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कुल जिलों की संख्या तो भाई पचहत्तर है, सभी को पता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने एक अधिसूचना द्वारा जुलाई 2012 में नगरों के नए नामों को हटाकर पुराने नाम स्थापित किए, जो कि निम्नलिखित है। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट और भी आपको हैं, यहाँ पर देखिए 2012 में नगरों के नाम, नए नाम काटकर पुराने नाम स्थापित किए, ये कौन से हैं तो देख लीजिएगा। नया नाम और पुराना नाम जो कि पूछ सकता है एग्जामों में। तो देखिए यहाँ पर देख सकते हैं नया नाम हो गया है हापुड़ का नया नाम यहाँ पर पंचशील नगर कर दिया है। तो देखिए भाई यहाँ पर नया नाम है, अच्छा पुराना नाम, तो देखिए हापुड़ का यहाँ पर पंचशील नगर कहते हैं, संभल को यहाँ पर भीम नगर कहते हैं, शामली को प्रबुद्ध नगर कहते हैं और हाथरस को महामाया नगर कहते हैं। नोट करिए भाई, अगर आप पहली बार पढ़ें तो इनको नोट कर लीजिएगा। ये आपके पुराने नाम दिए गए हैं, इनको नया नाम कर दिया है 2012 से, ठीक है। अगला आपसे दिया गया है, यहाँ पर कुछ और भी होंगे शायद, हाँ, कासगंज का काशी रामनगर, याद रखिए कासगंज का काशी रामनगर। कानपुर देहात का यहाँ पर जो है वो आपका रामाबाई नगर है। देखो अभी हम बात जिक्र कर रहे थे, है ना, अभी हम जिक्र कर रहे थे आपके कानपुर देहात को, तो भाई कानपुर देहात का यहाँ पर रामाबाई नगर है। अमेठी को, तो अमेठी को छत्रपति साहू जी महाराज नगर आपका हो गया, और अमरोहा को हो गया तो ज्योतिबा फूले नगर हो गया, ठीक है। तो भाई जो जहां से है तो अपना नोट करिएगा, उसको पढ़िएगा, ठीक है ना, और सबके एग्जाम के लिए तो सब लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए तो चलिए आज की क्लास यहीं रखते हैं। चलो सब लोग लाइक शेयर कर देंगे, ठीक है, धन्यवाद।